ये माहा समन्द की धर्ती, ये ख्षेत्र मेरे लिए नया नहीं है मैं ये ख्षेत्र से बड़ा चीर परिचित रहा हूँ संगठन के कारकरता के नाते मुझे कई वर्षों तक आपके बीच में कार करने का मोका मिला है और उसके कारण यहां के लोगों की आवशक्ताएं क्या है यहां के लोगों की समस्याएं क्या है उन समस्याओं के सुलजाने के रास्ते क्या होते हैं उसका मुझे संगठन के कारकरता के रूप में धर्ती की जानकारियों से काफी कुछ अनुभाव है और इसलिए प्रधान मंत्री बनने के बाद आपके पांस रहकर की जो जाना है जो सीखा है वो मुझे 36 गड़ की विकास योजनाओं में बहुत काम आता है भारत सरकार की योजनाओं को 36 गड़ में हम लागू कर पाते हैं जो 36 गड़ के सामान्य नागरी के जीवन में बहुत उप्योगी होती है और वही कारण है कि भारतिय जनता पार्टी को तीन बार से आपने विकास के मुद्दे पर सेवा करने का मोका दिया है लेकिन दरसल दाक्टर रमन सिंग को सच्चे अर्थ में काम करने की सुविधा तीनों बार नहीं मिली है सिरफ ये साड़े चार साल ही मिली है क्योंकि इसके पहले दिल्ली में रिमोट कंट्रोल से चलने वाली सरकार बैठी थी और वो ऐसे परिवार के हाथ में रिमोट था कि भाजपा नाम सुनते ही भढ़क जाते थे मैं गुजरात में मुख्यमंत्री था मुझे मालूम है कि बीजेपी सरकारों की एक बात दिल्ली में बैटी वही रिमोट कंट्रोल सरकार सुनने को तयार नहीं थी मुझे गुजरात की भलाई के लिए दिल्ली से लड़ना पड़ता था डाक्टर रमान सिंग जी को 36 गड़ की भलाई के लिए दिल्ली के साथ लड़ाई लड़नी पड़ते थे हमारा वो दस साल का समय जनता ने तो हम पर भी स्वाज किया लेकिन हमारा पूरा समय ये नकारात्मक्ष सक्तियों के साथ संगर्ष में चला गया हमारे रमान सिंग जी नक्सलबाद के खिलाब लड़ाई लड़ने के लिए यूपिये की सरकार के पाथ से मदद मांगते थे पुलिस बल मांगते थे आदुनिक सस्त्र मांगते थे कॉमुनिकेशन की व्यवस्ता मांगते थे लेकिन दिल्ली में बैटी हुई कॉंग्रेस की सरकार को रिमोट कंट्रोल वारी सरकार को ऐसा लगता था जैसे चत्थिजगर्ण हिंदूस्तान में है ही नहीं उनको कोई जिम्मेवारी का ऐसात नहीं होता था लेकिन ऐसी नकारात्मक मातावर में भी ऐसी नकारात्मक परिस्तिती में भी डाक्टर रमान सिंग जी ने और उसकी टीम ने चत्थिजगर्ण के नागरीकों के साथ सयोग से विरासत में जो मद्द प्रदेश वाला बिमारू राज्य मिला था जनता जनादन के सयोग से मद्द प्रदेश से अलग हुआ चत्थिजगर्ण जो बिमारू की पहचान के साथ निकला था उस चत्थिजगर्ण को बिमारू से बहार निकाल दिया और विकास की नई उचाईयों पर लाकर के खड़ा कर दिया चत्थिजगर्ण को फलने फुलने का पहला अवसर जब दिल्ली में भाजपा की सरकार बनी तब आया है